हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम aswani Kumar Gupta है। मेरे इस चैनल में आप सभी का स्वागत है। go lang की इस सीरीज़ में आपके लिए मैं एक नया वीडियो लेके आया हूँ जिसमें मैं आपको आज structure के बारे में बताऊंगा। अगर आप पहले से किसी सी या C++ language को पढ़े होंगे तो आपको शायद वहाँ structure आपने पढ़ा होगा, तो यहाँ का भी structure कुछ वैसा ही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और इस कोड को लिखने के लिए हम लोग विजुअल स्टूडियो कोड एडिटर का यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा बेसिक प्रोग्राम लिख के रखा है go lang का, जिसमें आप एक पैकेज बनाते हो, पैकेज में मेन लिखते हो और एक FMT package को आप इंपोर्ट करते हो, क्योंकि आपको कुछ प्रिंट करवाना होता है तो आप fmt.println लिख के प्रिंट करवाते हो। चलो अगला क्वेश्चन है कि यहाँ पे जैसा कि मैंने लिखा है what is structure, why we need a structure. जैसा कि अगर मान लीजिए मुझे एक बुक की इंफॉर्मेशन स्टोर करनी हो तो बुक की इंफॉर्मेशन में क्या क्या होता है। बुक का नाम होता है और आपके पास और वो नेम कैसा होगा, बुक नेम, तो आप सोचिए तो स्ट्रिंग होगा। ध्यान दीजिएगा ज़रा इस बात को। और अगर उसका पेज नंबर मुझे स्टोर करना हो तो वो कैसा होगा, वो एक इंटीजर टाइप नंबर होगा। अच्छा, और अगर उसकी प्राइस स्टोर करनी हो तो मे बी वो फ्लोट हो सकती है या मे बी वो इंटीजर हो सकती है। तो मेरे कहने का मतलब है कि अगर मान लीजिए मुझे एक बुक की इन्फॉर्मेशन स्टोर करनी है तो मुझे ये डिफरेंट डिफरेंट डेटा टाइप मिलना है। अगर मान लीजिए मुझे कई बुक की इन्फॉर्मेशन स्टोर करनी हो तो मान लीजिए एक बुक की इन्फॉर्मेशन के लिए मैं 3 वेरिएबल बना रहा हूँ और मेरे पास 100 बुक हो तो मेरे पास 300 वेरिएबल्स हो जाएंगे, वो भी मुझे याद करना बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। तो अब मेरे पास एक कुछ ऐसा तरीका हो जिसमें मैं एक ही वेरिएबल डिक्लेयर करूं और वो वेरिएबल मल्टीपल वैल्यूज़ को कंटेन कर सकता हो। तो आप कहेंगे इसका एक सॉल्यूशन है एरे, लेकिन प्रॉब्लम एरे के साथ यह है कि array collection of similar data type होता है, लेकिन मेरे यहाँ पे डेटा टाइप क्या है, डिफरेंट डिफरेंट है। तो मुझे इसके लिए structure की ज़रूरत होगी। क्यों? क्योंकि structure is a collection of heterogeneous data type और एक यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप होता है, मतलब हम जो जो चाहें structure के अंदर डिक्लेयर कर सकते हैं और आप structure की मदद से मल्टीपल वैल्यूज़ आप एक सिंगल वेरिएबल के अंदर स्टोर कर सकते हो। तो चलिए, ये हमारा structure का ज़रूरत था और हम इस बात को अब प्रैक्टिकली देखते हैं। तो इसके लिए मैंने ये प्रोग्राम बनाया। अब प्रोग्राम के अंदर मैं लिखता हूँ, मैं एक structure डिफाइन करता हूँ। पहले structure डिफाइन करने के लिए आप एक काम करिए, structure को जनरली आप मेन के ऊपर डिक्लेयर करिए, ये थोड़ा सा अच्छा होता है। structure डिक्लेयर करने के लिए आपको लिखना होता है टाइप और फिर आपको structure का एक नाम देना होता है। चलिए मैं इसका नाम बुक दे देता हूँ और फिर आपको एक कीवर्ड लिखना होता है, वो होता है struct।
ये कीवर्ड आप अगर आप C++ पढ़े होंगे और जावा C पढ़े होंगे तो वहाँ पे भी ऐसा ही करते थे। अब आप इसकी बॉडी डिफाइन करिए। इसकी बॉडी में आपको अगर मान लीजिए जो मैंने अभी लिखा था बुक नेम, तो मैं एक वेरिएबल डिक्लेयर करता हूँ और इसका रोल नंबर, सॉरी रोल नंबर नहीं लिखता हूँ मैं, स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन नहीं, मैं बुक नेम लिख लेता हूँ, बुक नेम। और ये कैसा होगा, तो ये स्ट्रिंग टाइप होगा, ठीक है। अच्छा, और इसके बाद मैं अगर मान लीजिए पेज नंबर लिखना हो तो मैं पेज नंबर लिखने के लिए आप चाहे तो वेर कीवर्ड का यूज़ ना करें, सीधे सीधे आप लिख सकते हो क्योंकि आप डेटा टाइप लिख रहे हो। तो आप आओ और यहाँ पे लिख लो आप पेज नंबर, पेज नंबर, और पेज नंबर भी कैसा ले लो, इंटीजर टाइप, ठीक है। और आप प्राइस भी ले लो, चलो वो भी इंटीजर टाइप ले लो, कोई दिक्कत नहीं, आप फ्लोट भी ले सकते हो, लेकिन इंटीजर टाइप ले लेते हैं। अब मैंने एक structure डिक्लेयर कर दिया। अब structure को मुझे इसकी वैल्यू को, मतलब बुक नेम, पेज नंबर और प्राइस की वैल्यू को स्टोर करना होगा। और एक बुक की इंफॉर्मेशन स्टोर करने के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं मेन के अंदर चलता हूँ और मेन के अंदर मैं क्या कर देता हूँ, यहाँ लिखता हूँ एक वेरिएबल करता हूँ वेर, और बुक के लिए मैं बी ले लेता हूँ, B1। मान लीजिए एक बुक है तो B1 नाम का वेरिएबल ले लिया और मैं इस B1 को भी बता देता हूँ किस टाइप का है, तो मैं लिख देता हूँ B1 किस टाइप का है, ये बुक टाइप का है ये वेरिएबल। अच्छा, इसमें मुझे वैल्यू असाइन करनी है इसकी, तो मैं is equal to लिखूँगा और मैं लिखूँगा बुक, और करली ब्रेसेस के अंदर मैं ये जो ऊपर जो जो चीज़ें लिखा हूँ, मतलब बुक का नाम चूँकि स्ट्रिंग है तो मान लीजिए मैंने लिख दिया एडवांस सी, इस बुक का नाम है एडवांस सी, ठीक है। इस बुक के पेज नंबर है 29 और इस बुक की प्राइस है 251, ठीक है। अब मैंने एक बुक डिक्लेयर कर दिया और वो भी इस बुक के structure टाइप का, ये structure टाइप का वेरिएबल बन गया B1। अब मैं इसकी वैल्यू को प्रिंट करवाता हूँ। ये एरर मुझे इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने प्रिंट नहीं करवाया। तो चलिए मैं इसको प्रिंट करवाने के लिए मुझे लिखना होगा fmt dot और प्रिंट ln, और मुझे इसके अंदर मैं पास कर देता हूँ क्या, B1। इसका मतलब है मैं एक बुक की इंफॉर्मेशन अब प्रिंट करवा सकता हूँ। और चलिए और रन करवा के देखते हैं इसको। तो रन करने के लिए आपको टर्मिनल में यहाँ पे लिखना होता है go lang go run, और मैंने जो फाइल बनाया उसका नाम है struct exp.go। तो मैंने पहले से लिख के रखा था, तो मैं आपको रन करवा देता हूँ डायरेक्टली। देखिए आपको क्या आउटपुट मिलता है। देखिए मुझे ये इन्फॉर्मेशन मिल गई एडवांस C 29 और 251। अब अगला क्वेश्चन उठता है कि मान लीजिए मैं केवल और केवल बुक नेम को एक्सेस करना चाहता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे पूरे जो मैंने B1 बनाया है वो book name, page number, price सबको फेच करके ला रहा है, लेकिन मुझे केवल बुक नेम को चाहिए। तो मैं लिख सकता हूँ fmt.println, और मुझे केवल बुक नेम चाहिए तो मैं लिखूँगा जो वेरिएबल बनाया हूँ b1 dot और बुक नेम। तो ये क्या फेच करके लेके आएगा, ये केवल और अब केवल बुक नेम की वैल्यू को डिस्प्ले करेगा। यानी मुझे देखिए ये भी मिल रहा है और इंडिविजुअल एलिमेंट। इसका मतलब ये है कि मैं चाहूँ तो उस किताब की सारी इन्फॉर्मेशन को फेच करूँ या फिर मैं उस किताब की पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन को भी फेच कर सकता हूँ। तो उसके लिए मुझे उसका वेरिएबल और डॉट जो structure का वेरिएबल है उसको लिखना पड़ेगा। अब एक क्वेश्चन और उठता है मेरे सामने कि मान लीजिए मैंने यहाँ जो वेरिएबल बनाया है उसमें मैं एक बुक की सारी इन्फॉर्मेशन स्टोर कर रहा हूँ, लेकिन हो सकता है कि मैं एक वेरिएबल डिक्लेयर करूँ, एक अनदर बुक बनाऊँ और उस अनदर बुक के लिए जो वेरिएबल है, मान लीजिए मैंने बुक आज लिखना स्टार्ट किया है, मैं एक नई बुक लिख रहा हूँ, मान लीजिए एडवांस जावा, ठीक है। अब क्वेश्चन है कि मैंने पेजेस लिख लिए हैं उसमें और मेरे पास प्राइस नहीं है, मान लीजिए, मतलब मैं अभी डिसाइड नहीं कर पाया हूँ कि मैं इस बुक की प्राइस क्या रखूँगा, और मैं इसको B2 कर देता हूँ, सेकंड वेरिएबल है। तो ये देखिए क्या होता है, अगर मैं इसको प्रिंट करवाना चाहूँ तो मैं लिखूँ fmt.println, और मैं अगर B2 को प्रिंट करवाऊँ तो क्या होगा, देखिए रन करिए, देखिए क्या होता है। देखिए यहाँ पे एक एरर आने लगा। एरर क्या आ रहा है, और यहाँ पे भी एरर है। ये बोला too few values in book literal go, means अगर मेरे पास जो मैंने structure डिक्लेयर किया था उसमें मुझे तीनों इन्फॉर्मेशन देनी थी, मतलब बुक का नाम, प्राइस और पेज नंबर, लेकिन मैंने दो ही इन्फॉर्मेशन इसको दी है। तो इस केस में इस तरीके से अगर मुझे ये ज़रूरत हो तो मैं कैसे परफॉर्म करूँगा, क्योंकि ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो अब आप इस काम को करने के लिए एक की वैल्यू पेयर का कॉन्सेप्ट लेंगे। की वैल्यू पेयर का मतलब होता है कि सपोज आपको ये बुक नेम है तो बुक नेम लिखो और आप लगा दीजिए कोलन, और ये आपकी बुक नेम हो गए। और ये मान लीजिए आपका प्राइस है, सपोज आपका पेज नंबर नहीं है तो आप प्राइस है, और प्राइस आप ऐसे लिख लीजिए। अब देखिए अब इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और अब रन कराइए इसको और देखिए आउटपुट, तो देखिए अब इसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। यानी आपने जो इंटीजर था चूँकि पेज नंबर, तो उसकी ये डिफ़ॉल्ट वैल्यू 0 उठा लिया। लेकिन अगर मैं इसका बुक नेम नहीं देता तो ये डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या उठाता, आप इसको चेक करिएगा। यानी अगर आप जो नहीं देते उसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू ये उठा लेता है। अच्छा, इस तरीके से आप structure डिक्लेयर कर सकते हैं, उसको यूज़ भी कर सकते हैं। तो अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो बनाऊं तो इसका इन्फॉर्मेशन और इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thank you for watching this video. Thanks again.